हालो एवरीवन वेलकम बाक टू माई चैनल मेग जोन गेर अप वित अस आज आप लोग यहां पर एक आप लोगों के साथ डिसकस करेंगे और वो टॉपिक यह है कि वाट शुडबी दी आईडियल ट्रेट्स और आईडियल कारेक्टरिस्टिक्स अफ अपने इस वीडियो में तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जल्दी से इसे लाइक कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजे आप लोगों के लिए हमने एक नया सेक्शन शुरू किया है अपने चैनल पे डाट इस जॉब अपडेट्स का तो आप अप तो अगर हम बात करें पुराने जमाने की जब हम लोग संस्कृत पढ़ा करते थे तो वहां पर हमने एक शलोक पढ़ा था दाट इस काकचेश्टा बको ध्यानम श्वानिमिद्रा तथैवचा अल्पहारी ग्रहत्यागी विध्यारतिय पंचलक्षणम इसका मदलब होता है क जावे जैसी चाला की, बगुले जैसा ध्यान, कुत्ते जैसी नींद, कम खाने वाला और घर से मोह ना रखने वाला ये पांच जो लक्षण है एक विध्यारति के लक्षण होने चाहिए लेकिन तब से लेके अब तक सिनारियो में काफी जादा चेंज आ गया है तो हम से जमाने के साथ आपको भी यहां पर बदलना पड़ेगा, तो according to me जो एक successful student के important characteristic features होने चाहिए, सबसे पहला उसमें आता है सायम, सायम means patience, तो patience is the virtue for attaining any type of destination, किसी भी destination पर पहुँचने के लिए आपको patience रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप patience नहीं रखोगे, आप ज़्यादा enthusiastic हो जाओगे, बल्ला किसी भी चीज में over energetic होना और किसी भी चीज में under energetic हमें नहीं होना चाहिए, we should have patience, patience रखिये and wait, थोड़ा सा हमें wait करना पड़ेगा, क्योंकि जब सही समय आएगा, तभी आपको अपनी मंजिल मिलेगी, ना उससे पहले मिलेगी और ना ही बाद में मिलेगी, यह चीज आपको जरूर से ध्यान लखनी है, तो patience हो गया हमारा सबसे पहला एक important characteristic किसी student का, second characteristic जो हमारा किसी भी एक successful student में होना चाहिए, that is एकागरता, एकागरता का मतलब होता है, they should be focused, तो आज कल हम लोग देख रहे हैं कि focus से हटाने के लिए हमारे प focus destroy किया जा सकता है, तो normally लोग क्या करते हैं कि सवाल solve करते समय गाना सुनते हैं, तो आदत पढ़ जाती, examination hall में आपको गाना नहीं सुनना पड़ेगा, तो वहाँ पर आपको focus रखना पड़ेगा, क्योंकि focus अगर आप नहीं रखेंगे, तो trust me कि 100% efficiency, आप, मतलब हमारा 100% efficiency तो किसी की भी नहीं होती, at least 50% या 60% efficiency से भी अगर आपको काम करना है, तो आपको अपना focus बनाए रखना पड़ेगा, third जो हमारा एक important characteristic है, एक student का, वो होता है सादगी, सादगी means simplicity, तो according to me, सादा जीवन और उच विचार, means simple living and high thinking, तो simple living रखेंगे और high thinking रखेंगे, आपका friend है, he or she is wearing a US polo t-shirt, आप नहीं पहन पा रहे हो, बहुत branded कपड़े पहन रहे हैं, like denim के and all those brands, high five, जो brands है, जो काफी costly है, तो अगर आप उसे afford नहीं कर पा रहे हो, then let it be, और एक दिन आपका भी आएगा हो सकता है, आप उनसे जादा successful हो जाओ अपनी life में, तब कमा ल पीश्किल है, लेकिन if you will try, अगर आप try करते हो, then definitely आप यहाँ पर successful हो सकते हो, fourth characteristic जो हमारा है, एक successful student का that is ध्रणता, ध्रणता का मतलब होता है stability, आज के जमाने में stability का सबसे बड़ा issue है, unstable equilibrium और stable equilibrium के बीच में जूलते रह जाते हैं, लोग, neutral equilibrium में नहीं आ पाते हैं, तो आ neutral state, मतलब neutral equilibrium में होना चाहिए, क्यों, क्योंकि आपको पता है कि energy अगर बहुत जादा हो जाएगी, तब भी, मतलब, आपके लिए खत्रा है energy, बहुत कम होगी, तब भी आपके लिए खत्रा है, तो आपको अपनी energy को optimum level तक बनाए रखना है, इसके लिए आप different activities में पाट ल possible है, तो उनसे personally जाके मिलिए, अपनी problems को share करिये, मुझसे भी आपनी problems share कर सकते हैं, अगर personal कोई आपका problem है, and if you feel कि आप मुझे बता सकते हो, then do let me know, I will help you out, तो यहाँ पर यह भी बहुत एक important point है, आपका, that is stability, तो try to be maximum stable in your life, जितना आप stable हो सकते हैं, अकसर लोग क्या करत हैं, जैसे हमने देखा है कि B.Tech के time के पहले तो भाई, IIT ही चाहिए हमें, ठीक, IIT चाहिए, अच्छा, IIT रुड़की मिल गया तो भी सही है, खड़कूर मिल गया तो भी सही, नहीं, आपको compromise नहीं करना है, try to focus on one thing, ठीक है, एक आप target मान के चली कि हमें यह तो अचीव करन नहीं करना है, तो यहां से जब आप धिर हो जाएंगे, when you will be stable in your thinking, you will definitely be stable in your life, तो पांचमा और सबसे last जो हमारा characteristic है, किसी भी एक student में जो की normally नहीं होता है, लेकिन होना चाहिए, that is सहन शक्ती, tolerance, power, तो tolerance के बारे में mechanical वाले तो बहुत अच्छे से जानते ही होंगे, हम लो especially आपके seniors या आपके parents आपसे कुछ कह रहे हैं, तो एक तम गुस्सा नहीं होना, टैश में नहीं आ जाना है, सोचना है कि वो क्या बोल रहे हैं and try to give a second thought कि वो उन्होंने कहा तो उसके पीछे क्या reason होगा और यहां से हमें क्या फाइदा मिल सकता है, ठीक है, तो यह सारी ची तो इस वीडियो में बस इतना ही, तो इस वीडियो को like करना मत भूलेगा, share करना मत भूलेगा, चैनल को subscribe करना मत भूलेगा, और हमारे job updates का section भी आप लोग देखते रहे हर चौथे पाचवे दिन हम आपके लिए एक नई job लेकर आएंगे, उसका update आपको देंगे, तो वो different different branches के लिए भी होगा, not only for mechanical, यहाँ पर electrical, civil, CS, IT, इसी सब लोगों के लिए job updates आपको मिलेंगी हमारे channel Megzone पर, so thank you so much and bye-bye.